रखता था झारखंड में।
मेरे को ऐसा लग रहा है कि वो सच में आतंकवादी से हाथ मिलाया हुआ है। ऐसा लग रहा है कि ऐसा तलवार, ऐसा बम, ऐसा पत्थर किसी के घर पे रहता है, अपने घर पे, और एक पुलिस का घर पे रहता है।
हम्म हम्म
हम लोग के माँ बाप क्या अच्छा पढ़ाते लिखाते, अच्छा दिमाग बुद्धि बताते, उसका माँ बाप यही सब सिखाते हैं, ये पुलिस बन गए।
हम्म हम्म अपने घर पे पत्थर।
उस समय भीड़ जो उग्र हुई थी तो उन लोगों ने कहा वो लोग नहीं मिले तो इसका घर को ख़त्म कर, लेकिन शासन प्रशासन ने आश्वासन दिया कि हम लोग खुद हैं, आप लोग क्या ये तो कत्ले आम कर रहा है, ये कत्ले आम कर रहा है, सीधे एक मासूम बच्चे के गर्दन एक झटके मार के तलवार से उसको अलग कर दे रहा है।
हम्म हम्म
हम लोग उस दिन आए तो उस इस शरीर को दो भाग में बांट दिया था एक कसाई ने।
हम्म। इस वक्त anurag yadav के घर पे हूँ। anurag yadav तो नहीं है, anurag yadav का घर सामने है और जिस घर पे मैं खड़ा हूँ ये रमेश यादव आरोपी का घर है। ये कहा जाता है राजेश यादव जो था, जो पुलिस दरोगा था, उसके ही सह से, उसके ही साजिश से और इसके घर पे क्या कुछ तैयारियां की गई थी। और राजेश यादव के घर में आपने देखा होगा पुलिस प्रशासन ने जिस तरीके से तलवार, तमाम और भी हथियारे और बम वगैरह भी इसी घर से निकला हुआ था। और आज उसी घर पे हूँ और देख सकते हैं उस घर पे एक क्या कुछ तैयारियां की गई थी। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो, अ, पत्थर है, जो कहा जाए तो ये ईंट का टुकड़ा है, और टुकड़े किस तरीके से रमेश यादव के छत पे और लालसा यादव के छत पे किस तरीके से ये टुकड़े रखे गए थे। और हमने यहाँ ग्रामीण के लोगों के सहयोग से रमेश यादव के छत पे आने का प्रयास किया है और रमेश यादव आरोपी के घर पे और किस तरीके से उसके छत पे और ये ईंट के टुकड़े को रखा गया था। और क्या anurag yadav को इसी तरीके से ये सारे व्यवस्था करके उसके सर को धड़ से अलग करने का साजिश पहले से तैयारियां थी। मैं उन लोगों से बात करूंगा जो मुझे और रमेश यादव के मकान पे लेके आएंगे। बहुत बहुत स्वागत है। ये बताइए भैया, और जिस तरीके से इसके मकान पे आपने मुझे दिखाया कि ये ईंट के टुकड़े हैं और इसके घर से तलवार निकले और बम निकले, ये पहले से साजिश था क्या कि anurag yadav को, अ, इस तरीके से उसके सर को धड़ से अलग कर दिया जाएगा?
सब प्रायोजित तरीके से किया गया है, ये योजनाबद्ध तरीके से किया गया है।
हम्म।
ये लोग इसके पीछे कितने महीनों से योजना बना रहे होंगे।
हम्म।
सोचिए, जिसके घर में पांच पांच तलवारें, ग्रेनेड, बम, पिस्टल, गड़ासा, तमाम तरह के अस्त्र शस्त्र मिल रहे हों और उनकी मानसिकता देखिए, आप इतना बड़ा घर बनवाए हैं और इतने पैसा खर्च करने के बावजूद इन लोग की मानसिकता देखिए।
हम्म। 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 देखिए, ये कहा जाए तो ये रमेश यादव का मकान है और लालसा यादव का मकान है, आरोपी का म-, लालता यादव का मकान है और ये आरोपी का मकान है।
लालता
और इसी घर से तलवार भी निकला था। और क्या-क्या निकला था?
जो आरोपी के पिताजी हैं लालता यादव, ये तो कहिए कि मुख्य सरगना वही हैं, हम तो यही कहेंगे।
हम्म। हम्म।
उसमें, अ, दरोगा मास्टरमाइंड है, उसके पिताजी पूरे सरगना है, उसका भाई हत्यारा है रमेश।
हम्म।
अब सोच लीजिए कि वो खुद एक सरकारी नौकरी से रिटायर हुआ है और उसके बाद उसकी मानसिकता इतनी गंदी रही कि जन एक एक बित्ते एक हाथ एक बिस्सा ज़मीन के लिए इतनी बड़ी हत्या कर देना चाहता तो इतने उसके पास इतना पैसा था वो कहीं और ज़मीन खरीद सकता था, लेकिन उसके मानसिकता अपराधी प्रवृत्ति के थे, वो अपना वर्चस्व बनाना चाहता था गांव में कि हम लोगों को अंदर भय पैदा करके जिंदा रहें, यहाँ हम रहें, ये किला बनाना चाहता था।
हम्म। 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 कल पैमाइश हुआ है, पूरे म- घर का पैमाइश पैमाइश हुआ, पूरे जमीन का पैमाइश हुआ है और यहाँ के प्रधान से नोक झोंक हो गया है अधिकारियों से। और ये बताइए, ये घर कब गिरने वाला, आखिर में नोक झोंक क्यों हो गया है?
ये तो हम तो प्रशासन जो राजस्व विभाग के हैं उनके अभी उनका इंतजार है, वो कम नोटिस देंगे उसको गिराने के लिए।
हम्म।
और प्रधान जी से नोक झोंक नहीं हुआ तो वो होता है कि दो चार लोग रहते हैं तो बातों को कहने सुनने में थोड़ा हम आपको इस तरह समझा रहे हैं, आप नहीं समझ रहे हैं, बस बात उसमें नोक झोंक कोई नहीं हुआ था।
हम्म।
प्रधान जी का कहना भी सच था और शासन प्रशासन से जो लोग आए थे वो लोग का भी कहना अपने जगह जायज़ था।
हम्म। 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 हम्म।
हम उसमें प्रधान जी का मानसिकता ये थी कि सिर्फ इसका नपे और वो लोगों का मानसिकता थी कि सब पूरा रकबा निकालने के बाद इसका घर नापा जाएगा, बस उसी के लिए कि थोड़ा
हम्म। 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 क्या क्या वजह था कि मतलब अ, पीड़ित परिवार अनुराग के माँ बाप और बहनें जो डीएम के ऑफिस पे जाना पड़ा कल?
उन लोगों को आश्वासन घटना के स्तर घटना के दिन उन लोगों को आश्वासन दिया गया था कि हम आपको ये आश्वस्त करना चाहते हैं कि तीन दिन में पूरी कार्रवाई हो जाएगी। चूँकि सरकारी छुट्टियों के कारण काम नहीं हो पाया, जो हमें जानकारी हुई है।
हम्म। हम्म।
चूँकि डीएम साहब से बात हुई तो लोगों ने डीएम साहब ने कहा कि हम आपके साथ भी, हाँ हाँ, और डीएम साहब ने कहा कि पीड़ित परिवार के साथ मैं हमेशा खड़ा हूँ।
तीन दिन का समय दिया था और छुट्टियों की वजह से काम नहीं हो पाया। हम्म।
मैं डीएम साहब को और एसपी कप्तान साहब को मैं देखा हूँ, वो पीड़ित परिवार के साथ हैं और रहेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वो लोग नहीं रहेंगे तो न्याय कैसे मिलेगा?
हम्म।
अगर जब शासन प्रशासन के लोग पीड़ित परिवार के साथ नहीं खड़ा होंगे तो न्याय कैसे मिलेगा?
हम्म।
अगर ये लोग नहीं साथ खड़ा होंगे तो फिर होगा कौन खड़ा?
हम्म।
तो इस तरह तो नरसंहार होता चला जाएगा, जो गरीब रहेगा उसको लोग मारेंगे, यही होता जाएगा।
हम्म। एक यहाँ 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 पर जो भी मकान बनाया है लालसा यादव और रमेश यादव, ये सब जो भी हैं, ये जो घर बना है और कितनी ज़मीनें ये सब जीएस के ज़मीनों पर बनवाए हैं?
इसके अभी इसका कहीं नाम तक नहीं है, पूरी की पूरी जमीन ये कम से कम ये साढ़े तीन बीघा वो जमीन हमारे अंदाज से हड़पा हुआ है। इसमें साढ़े तीन बीघा में इसका अब एक इंच तक इसका नाम नहीं है कि कहीं इसका नाम हो।
एक इंच नहीं है। हम्म।
उसके बाद भी ये जो
जबरदस्ती नंबर की कब्जा करना चाहता था।
ये नंबर क्या लोगों का घर कब्जा करना चाहता था? हम नंबर की ज़मीन की बात कर रहे हैं।
हम्म।
ए, एक होता ना कि लोग घर बनवाते थे, कहते कि हमारे सीधे में हम इतना लेंगे, लेकिन इसके सीधे में जो आएगा उसको ये ले लेगा।
हम्म। हम्म। मतलब एक गुंडा था, जबरदस्ती कब्जा करता था।
आतंकवादी है, गुंडा नहीं आतंकवादी है। ये झारखंड में रहा है, इसके बेटे झारखंड में रहे। अब सोचो जो दरोगा पद पे है, खुद संवैधानिक पद पे है, उसका वो आतंकवाद आतंक, आतंकवाद की घटना करवा रहा है अपने घर पे वो दरोगा, उस बताओ उस जहाँ उसकी ड्यूटी होगी वो वहाँ के लोगों को साथ क्या करेगा?
हम्म। हम्म
पैसे के लिए तो इसे सबका सर कलम करवा देगा। मैं तो शासन प्रशासन और मुख्यमंत्री जी से यही मांग करूंगा कि ऐसे करप्ट अधिकारियों को, ऐसे करप्ट कर्मचारियों को आप अपने विभाग में कैसे रखेंगे? और वो तो पूरे समाज के लिए गंदगी फैला देंगे, समाज के नरसंहार करवा देंगे। बताइए आज के समय में कोई अगर गोली से, पिस्टल से मार दे तो ये होता है कि चलो विवाद था हो गया, ये तो कत्ले-आम कर रहा है, ये कत्ले-आम कर रहा है। सीधे एक मासूम बच्चे के गर्दन एक झटके मार के तलवार से उसको अलग कर दे रहा है। हम लोग उस दिन आए तो उस इस शरीर को दो भाग में बांट दिया था एक कसाई ने।
हम्म।
इस तरह पापियों के रहने के समाज में कोई हम तो ये हम रहने लगे।
रहने लायक नहीं है, थोड़ा सा मानवता नहीं है उसके अंदर।
मानवता इतना क्रूर नीचता उसके अंदर।
हम्म
मैं तो चाहता हूँ उसके लिए कोई सजा नहीं बची है, उसके लिए सजा नहीं बची है।
हम्म। मतलब जितनी कठोर से कठोर सजा हो वैसी होना चाहिए।
कठोर पूरे परिवार को आजीवन जेल में सड़ना चाहिए।
हम्म
अगर वो लोग आएंगे, उन लोग की मानसिकता, उन लोग के पैदाइशी खून से जो लोग पैदा होंगे उनकी मानसिकता फिर ऐसी होगी जिसके बाप ने ऐसे अपने इस, जिसका बाप अपने बेटों को ऐसे नरसंहार करने के लिए उकसा रहा है कि अब इसका कलम का गर्दन कलम कर दो।
हम्म हम्म। उसके ये ये सब करने के बाद जब डीएम के पास पहुंचती हैं पांचों बहनें अनुराग की और ये आरोप लगाती हैं कि मुझे भी डर है, मुझे भी धमकियां मिल रही हैं और मेरा भी हाल वही होगा, ये आरोप लगाती हैं उनकी बहनें। क्या फिर से कोई साजिश रच रहा है बहनों को भी मारने की?
बिल्कुल बिल्कुल। उसके घर के हमने तो अगल बगल वालों से पूछा, उसके घर की औरतें जो हैं वो कहती थी कि जो इधर पंद्रह सोलह साल के हैं सबको काट डालो, सबको काट डालो ताकि कोई दिया जलाने वाला न बचे।
हम्म हम्म हम्म
बताओ ये ऐसे मानसिकता के लोग समाज में कैसे रह सकते हैं?
हम्म
हम तो ये चाहते हैं कि पूरे गांव के लोग एकजुट होके ऐसे पापियों को गांव से निकाल दे, नहीं तो वो आज इसके साथ हुआ है पीड़ित परिवार तकलीफ, और कल किसी और के साथ ये सब कर सकते हैं।
हम्म।
बताइए अगर उनकी मानसिकता ऐसी रहेगी तो वो पता नहीं कितना घर उजाड़ेंगे।
पता चला कि गांव वाले उग्र हो गए थे और ये लालसा यादव के मकान को तोड़ने जा रहे थे और यहाँ के शासन प्रशासन के रहते हुए इसे रोक लिया गया। ये बात कितनी सच्चाई है?
उस समय भीड़ जो उग्र हुई थी तो उन लोगों ने कहा वो लोग नहीं मिले तो इसका घर को ख़त्म कर, लेकिन शासन प्रशासन ने आश्वासन दिया कि हम लोग खुद हैं आप लोगों के साथ, हम इसको जल्द से जल्द कार्रवाई करके इसके घर के ध्वस्त करेंगे।
हम्म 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 हम्म।
हम तो यही चाहते हैं।
क्या अगर शासन प्रशासन बुलडोजर नहीं चलाती तो फिर गांव वाले क्या एक्शन लेने वाले हैं?
तो शासन प्रशासन के लोग डीएम साहब के पास जाएंगे, मुख्यमंत्री के पास जाएंगे।
हम्म।
हम लोग कानून को मानने वाले लोग हैं, संवैधानिक संविधान से देश चलेगा। हम लोग नक्सली थोड़ी हैं कि किसी के ज़बरदस्ती कानून के कानून को नहीं मानेंगे।
गर्दन काट लेंगे, हड़प लेंगे। तो आप देख आप देख सकते हैं anurag yadav का जहां पे सर कलम किया गया था और सीधे साफ दिखाई दे रहा है जो बाइक है उस बाइक के पास ही हुआ था।
उस मासूम उस मासूम बच्चे ने दतवन करते हुए जा रहा था और इस पापी ने
हम्म। पहले तो बता रहे हैं कि लाठी से वार किया, भागने की कोशिश किया, लेकिन उसके बाद घेर लिया।
इस पहले वो जो तलवार लेके गया था उसने उधर एक उसके चचेरा भाई हैं anurag yadav को, उन्हीं को मारने के लिए दौड़ाया था।
उसको दौड़ा लिए थे सब।
तो वो अनुराग वहाँ घर पे खड़ा था, वो सोचा भैया को कौन दौड़ा रहा है, क्यों दौड़ा रहा है, वही देखने के लिए गया।
हम्म।
वो अमूमन सी बात है कि हम भी आप भी कोई रहेंगे तो गांव के अगल बगल के लोगों की घटना होती है तो लोग जाते हैं देखने के लिए क्या हुआ है। तब तक इसके घर के जो चार पांच लोग और थे, इसके पिताजी लालता यादव, इसके चाचा लालमन लाल मोहन नाम है, सूरज शशांक तमाम नामे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये लोग उसको बच्चे को दौड़ा के घेर लिया गया जाके और वो कसाई बकरे की तरह हलाल कर दिया।
हम्म। हम्म।
वो मासूम उधर सड़क पे गिर गया, उसका गर्दन उसके माँ के चरणों के पास जाके गिरी।
माँ भी बिलख रही थी वो।
उसके अंदर ममता नाम की कोई चीज नहीं है। अब सोच लिया कि इस ब-, इतने बड़े शरीर में अगर कहीं चींटी काट लेती है तो लोगों को लगता है साला हमको स-, कहीं शरीर में चींटी काट रही है, और वो गर्दन काट दे रहा है पापी। वो इस, इस समाज में अगर रह गए,
ये समाज में रहने लायक नहीं है, समाज में रहने लायक नहीं है।
उसको समाज में रहने लायक है ही नहीं।
और आप बता रहे हैं कि वो आतंकवादी प्रवृत्ति का था और नक्सलियों से वो रखता था झारखंड में।
वो मेरे को मेरे को ऐसा लग रहा है कि वो सच में आतंकवादी से हाथ मिलाया हुआ है, ऐसा लग रहा है कि ऐसा तलवार, ऐसा बम, ऐसा पत्थर किसी के घर पे रहता है, अपने घर पे, और एक पुलिस का घर पे रहता है।
हम्म। हम्म।
हम लोग के माँ बाप क्या अच्छा पढ़ाते लिखाते, अच्छा दिमाग बुद्धि बताते, उसका माँ बाप यही सब सिखाते हैं, ये पुलिस बन गए, ऐसा पत्थर रखा है।
हम्म। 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 अपने घर पे पत्थर रखो, ईंट रखो और अपने घर में तलवार रखो और अपने घर में बम रखो। ये कौन करता है और कौन कहता है?
ये माँ बाप कोई नहीं सीख-, किसी का माँ बाप एक, किसी का माँ बाप ऐसा नहीं
अगर उसका आतंकवादियों से संबंध
हम्म।
सिखाते हैं।
नहीं रहा होता,
ऐसा कोई करेगा, ऐसा कोई करेगा तो अपना देश का कैसा होएगा यार, अपना देश कैसा रहेगा, यही बताइए।
हम्म। हम्म।
ऐसा करोगे, ऐसा कभी ज़िंदगी में सुना ही नहीं था। सर काट दिया था उसका, तो सर कटा है कटा मालूम, उनका तो बिलाया बिलाया।
हम्म। हम्म।
अब ये तू ऐसा काम कर दिया तो ये दुनिया में जैसे बहुत टेंशन हो रहा है, मतलब
बहुत भीड़
आप, आप क्या लगते हैं अनुराग के?
फीलिंग। मैं भाई कुछ नहीं लगता हूँ, मेरा गांव कुछ मुझे है।
हम्म, दस देखने आए हैं।
इनका जो, इनका जो पप्पा है हमारे प्रधान जी का साले हैं, कुछ मुझ, कुछ मुझ मेरा गांव है, वहाँ से मैं लोग सुना तो हाँ रिश्तेदार ऐसा लगेंगे, मतलब वहाँ से हम लोग देखने के लिए आए।
हम्म। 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 मतलब, मतलब आप कहा जाए तो रिश्तेदार हैं उनके, अनुराग के। हम्म। हम्म।